प्रणाम मित्रू आज की समय में अधिकतर लोग मानसिक तनाव का शिकार हो रही हैं घरों में अशांति का वातावन बना रहता है काफी प्रयास करने के बाद भी तरक्की नहीं होती व्यापार सदा ही मंदा चलता है और पति-पत्नी में अशां में बिना किसी कारण के वाद विवाद होता रहता है इन सबका जियोतिशिय कारण कुंडली में ग्रहों की इस्थिदी, शनी की साड़े साती, ढहिया या मारक ग्रहों की महादशा या अंतरदशा होने के साथ साथ आपकी घर या दुकान या ओफिस में वास्तु दोश का होना भी है यदि आपकी कुंडली में पित्र दोश, कालसर्प दोश या अन्य कोई सादोश है या फिर आपका घर दक्षिन मुखी है या घर में प्रबल वास्तु दोश है जिसके कारण आपकी घर में कोई न कोई सदैव बिमार रहता है या आपकी बरकत नहीं होती और आप सेंक्णों जीवतिशों से प्रामर्श लेने के बाद भी उसी इस्थिती में हैं तो निराश मत होई आपकी समस्याओं का एक मात्र समाधान है भाग्यूदय धूर्पत्ति वैदिक समय में रिशी और साधु सन्यासी प्रति दिन पांच समय हवन करते थे जिससी वातावर्ण शुद और मन प्रसन्न रहता था तथा जीवन में आरोग्य और सुक सम्रिद्धी की प्राप्ति होती थे लेकिन आज की इस भाग्यूदय धूर्पत्ति में किसी भी प्रकार की जहरेले केमिकल्स या अन्य अशुद्ध पदार्थों का अपयोग नहीं हुआ है यह पून्त है साथविक वेशुद्ध है जिसमें गाय की गोबर, गौमोत्र, देसीगी, कपोर, जटामासी, लॉंग, हवन सामकरी, रातरानी सुगन, एवं अन्य और्गैनिक अदार्थों का प्रियोग हुआ है इसके लगातार प्रियोग से घर, ओफिस, दुकान आदी में सकारात्मक और पवित्र वातावरन का निर्मान होता है जिससे देवदाओं की कृपा प्राप्थ होती है और भाग्य का साथ प्राप्थ होता है भाग्य उदय धूपत्ती में प्रियोग होने वाले पदार्थों की कारण इसके नित्य प्रियोग से जन्म पत्रिका में निर्मित सभी दोशों का नाश होता है और राजयोग का निर्मान होने लगता है जिससे भाग्य का उदय होने लगता है और मनश्य को लक्ष्मि, सुक्सम्रिद्धी के साथ साथ मन की शांती प्राप्थ होने लगते हैं तो यदि आप भी अपने घर, दुकान या ओफिस को पवित्र और सुगंधित बनाना चाहते हैं और अपने भाग्य को उधित करना चाहते हैं तो आज से ही उपयोग मिलाईगी भाग्य उदय धूपति ध्यान रखेगा बंधों भाग्य उदय धूपति भाग्य के उदय का एक मार साथन भाग्य उदय धूपति